आज के मनुष्य एक दूसरे के साथ इतना घुल मिल चुके हैं, अगर उन्हें अकेले रहने के लिए कहा जाए तो वो एक पल भी नहीं रह सकते। सोचकर देखिए, अगर ऐसा हो आप पूरी दुनिया में एकमात्र जिंदा इंसान बचे और बाकी सब इंसान अचानक गायब हो जाए तो क्या होगा। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा, अगर आप इस दुनिया में एकमात्र जिंदा इंसान बचे तो आपके साथ क्या-क्या हो सकता है और आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इंसान इस ग्रह की सबसे बुद्धिमान प्रजाति है। वर्तमान समय में इंसान सभी दूसरे जीवों की तुलना में अधिक उन्नत और शक्तिशाली प्राणी है, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था और ना ही हमेशा ऐसा रहेगा। जब इंसान इस ग्रह पर नहीं जमे थे तब भी समय का पहिया चलता था और जब भविष्य में इंसान नहीं रहेंगे तब भी ये पहिया चलता ही रहेगा। वास्तव में इंसानों की होशियारी ने इस प्रकृति को कुछ नहीं दिया, बल्कि उसने इससे कुछ ना कुछ लिया है। हमारे द्वारा फैलाए गए प्रदूषण का खामियाजा अन्य सभी प्राणियों को भी भुगतना पड़ा। तो दोस्तों, अब आप सोचो, अगर किसी दिन दुनिया के सारे इंसान ख़त्म हो जाए और आप सिर्फ अकेले ज़िंदा इंसान बचे तो यदि ऐसा हो जाए तो ये उस आखिरी व्यक्ति के लिए बहुत भयानक समय होगा। अगर आप अकेले इस दुनिया में रह जाए तो सबसे पहले आपके पास ये जानने का कोई तरीका नहीं होगा कि आप वास्तव में आप अकेले हैं या नहीं। निश्चित तौर पर आप हर रोज़ कई सौ किलोमीटर की यात्रा करेंगे, जैसे किसी दूसरे इंसान को ढूंढने के लिए यात्रा करेंगे। सड़कों पर गाड़ियों का मेला लगा मिलेगा, लेकिन आपको उन गाड़ियों में कोई भी नहीं दिखेगा। आप चाहे जितनी महंगी गाड़ी और लग्जरी गाड़ी को अपने मन मुताबिक चाहे रोड पर किसी भी स्पीड पर दौड़ा सकते हैं, आपको रोकने टोकने वाला कोई नहीं होगा। अगर आपकी गाड़ी ख़राब हो जाए या उसका पेट्रोल ख़त्म हो जाए तो आप उस गाड़ी को छोड़कर किसी दूसरी अपनी पसंद की गाड़ी या बाइक को ले सकते हो। जाहिर तौर पर आप इस दुनिया के राजा होगे, लेकिन अफसोस की बात यह है आपके राजसी ठाठ देखने वाला कोई भी नहीं होगा।
वैसे आपको दूसरे इंसानों की तलाश में ज़्यादा दूर निकलने से पहले अपनी सुरक्षा के लिए किसी हथियार खाने की तलाश करनी होगी। वहाँ से आप किसी बंदूक, राइफल या अन्य घातक हथियार को ले सकते हैं। आपको ये हमेशा अपने साथ रखने चाहिए, क्योंकि शहरों में इंसानों के राज खत्म होने के कारण शहरों में खतरनाक जंगली जानवरों का राज कायम हो सकता है। चिड़ियाघरों में देख रेख ना होने की वजह से वहाँ कैद खतरनाक जानवर बाहर निकलकर शहरों में आ सकते हैं। ऐसे में निश्चित तौर पर आपको अपनी सुरक्षा के लिए इन हथियारों की ज़रूरत होगी, क्योंकि आप इन हथियारों के बिना खतरनाक जानवरों से लड़ नहीं सकते। और एक काम जो आपको सबसे पहले करना चाहिए वो ये है कि आपको तुरंत शिमला या मसूरी जैसे किसी शहर की ओर रवाना होना चाहिए जो पहाड़ों पर बसे हो, क्योंकि इंसानों के नियंत्रण के बिना हमारे द्वारा नदियां पर बनाए गए बड़े-बड़े बांध टूट सकते हैं, जिसमें मैदानी इलाकों के बेहद खतरनाक बाढ़ आ सकती है। ऐसे में खुद को ज़िंदा रखने के लिए आपको पहाड़ों की ओर जाना पड़ेगा। दोस्तों, आज इंसान बिजली पर पूरी तरह निर्भर है और बिजली के जन्मदाता भी हम हैं, लेकिन किसी अकेले इंसान द्वारा बिजली के प्लांट को संभालना नामुमकिन है। इसलिए धीरे-धीरे पृथ्वी से बिजली जाने लगेगी और लगभग पूरी पृथ्वी पर अंधेरा हो जाएगा। लेकिन अगर आप बिजली यंत्रों की थोड़ी बहुत जानकारी रखते हैं तो जनरेटर और सोलर पैनल की मदद से आप कई सालों तक बिजली की व्यवस्था कर सकते हैं। पृथ्वी पर इंसान गायब होने के शुरुआत में आपको कई सालों तक खाने की कोई भी समस्या नहीं होगी, क्योंकि हर शहर में मौजूद बड़े-बड़े मॉल आपके लिए खाने से भरे होंगे। आप जब चाहें अपनी मर्जी का सामान उठाकर खा सकते हैं या फिर अपने मन चाहे कपड़े या महंगे-महंगे गहने ले सकते हैं, जिनके कभी आप सपने देखा करते थे, क्योंकि आज आपको इनके लिए कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। आप पृथ्वी पर इनके इकलौते मालिक होंगे। आप अपने महंगे कपड़े और जेवर देखकर आपकी तारीफ करने वाला कोई इंसान आपके पास नहीं होगा, तो इसलिए हो सकता है आपका ये शौक भी गायब हो जाए। दुनिया की तमाम दुकानों में मौजूद कच्चा खाने का सामान जैसे सब्जियां और दूध आदि तो जल्द ही खराब हो जाएगा, लेकिन अन्य प्रकार के ड्राई फ्रूट जो पैकिंग में आते हैं वो आपके खाने के लिए महीनों तक आसानी से मिल जाएंगे। लेकिन खाने का स्थायी समाधान या फिर हमेशा अपने लिए खाना उपलब्ध रखने के लिए आपको खेती करना सीखना होगा। अगर आप शुद्ध रूप से शाकाहारी नहीं हैं तो आपको दूसरे जीवों का शिकार करना ज़्यादा आसान होगा। वैसे भी खेती करने से पहले इंसान ने हज़ारों सालों तक शिकार करके ही अपना पेट भरा है। दोस्तों, भले ही आप इस दुनिया के राजा हो और हर एक सुख सुविधा आपके कदमों में है, लेकिन एक अकेले इंसान के लिए ज़िंदगी जीना कठिन होगा। अगर आप अपने के अलावा किसी दूसरे इंसानों को खोज पाए तो आप किसी के साथ दुख और सुख बांट पाओगे, किसी के साथ बात कर पाओगे। आपको इंसानों में रहने की आदत है। अगर कोई इंसान ना मिला तो आपके दिमाग पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। कभी-कभी अकेलेपन से इंसान पागल भी हो सकता है। इस पूरी दुनिया में किसी एक अकेले इंसान का जीना शायद संभव नहीं है। अकेले इंसान के लिए समय व्यतीत करना बहुत मुश्किल होगा। समय व्यतीत करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है, आप वर्ल्ड टूर पर निकल जाएं और पूरी दुनिया की सैर करें। अगर आपको हवाई जहाज़ नहीं उड़ाना आता तो आप समुद्री जहाज़ या गाड़ियों की सहायता से यात्रा कर सकते हैं। इंसानों के ना रहने से आपको पूरी दुनिया में बहुत बदलाव देखने को मिलेंगे। जो जानवर इंसानों पर निर्भर थे वो इंसानों के ना रहने से उन्हें अपना भोजन नहीं मिलेगा और उनकी धीरे-धीरे से मौत होने लगेगी। जितने भी सैटेलाइट हमने अंतरिक्ष में छोड़े थे वो इंसानों के बिना धीरे-धीरे से खराब होने लगेंगे। कुछ अच्छे काम जो इंसानों के ना रहने के होंगे वो ये कि जितना भी प्रदूषण या रेडिएशन हमने फैला रखा है वो धीरे-धीरे ख़त्म होने लगेगा और साल दर साल धीरे-धीरे धरती पर हरियाली बढ़ती जाएगी। ज़्यादा बारिश होने लगेगी, जिससे दुनिया में तमाम शहर और गांव धीरे-धीरे जंगल में तब्दील हो जाएंगे। दोस्तों, वक्त के साथ-साथ जो भी मानव निर्मित वस्तुएं थी जिन्हें आप अब तक काम में ले रहे थे वो सब खराब हो जाएंगी। शायद कुछ दशकों के बाद ना तो आप घूम पाएंगे ना गाड़ी चला पाएंगे, क्योंकि सभी गाड़ियों का जनरेटर बंद हो जाएंगे और ख़राब हो जाएंगे। अगर आपका साथ निभाने के लिए कोई साथी मिल जाता है तो ठीक है, वरना एक अकेले इंसान की ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं रह जाता। तो अब आप अकेले बैठकर सोचिए कि अगर आपके साथ ऐसा हो जाता है तो आप ऐसा क्या करोगे जिससे आपकी ज़िंदगी बोरिंग नहीं होगी और आप खुशी-खुशी इस पृथ्वी पर अपना जीवन व्यतीत करोगे।
तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।